Hello friends, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में GIC lecturer sociology practice set number 35 को सॉल्व करेंगे। ये practice set बिल्कुल ही सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है। वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ practice set को सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आज के practice set में आपके टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज हमारे practice set नंबर 35 के क्वेश्चन नंबर 1 को। आज हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, टालकट पार्सन्स के अनुसार सामाजिक व्यवस्था के संरचनात्मक अवयव कौन कौन से हैं? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है लक्ष्य, भूमिकाएं, मूल्य व परिस्थितियां। ऑप्शन नंबर बी है भूमिकाएं, मूल्य, परिस्थितियां व प्रतिमान। ऑप्शन नंबर सी है मूल्य, प्रतिमान, लक्ष्य व संस्थाएं और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी भूमिकाएं, लक्ष्य, प्रतिमान व मूल्य। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मूल्य, प्रतिमान, लक्ष्य और संस्थाएं। टालकट पार्सन्स के अनुसार सामाजिक व्यवस्था के संरचनात्मक अवयव मूल्य, प्रतिमान, लक्ष्य और संस्थाएं हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा सेकेंड क्वेश्चन है, समाजशास्त्र में मध्यवर्ती सिद्धांत का विचार निम्नलिखित में से किसने प्रतिपादित किया? तो किसने प्रतिपादित किया? ऑप्शन नंबर ए है डब्ल्यू डिल्थे ने, ऑप्शन नंबर बी दिए गए एल.टी. हॉबहाउस ने, ऑप्शन नंबर सी है आर.के. मर्टन ने और लास्ट है option number D O Cohen ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आर.के. मर्टन ने। 20वीं शताब्दी के अमेरिकी समाजशास्त्र में मर्टन की गणना अग्रणी समाजशास्त्रियों में की जाती है। वे जहां एक ओर अमेरिका समाजशास्त्र के दिग्गज समाज विज्ञानी सोरोकिन और टालकट पार्सन्स के शिष्य रहे हैं, वहीं दूसरी ओर सुप्रसिद्ध पद्धति विज्ञानी पॉल लाजार्सफील्ड के साथी एवं सहयोगी भी हैं। मध्यवर्ती सिद्धांत से मर्टन का तात्पर्य तार्किक रूप से ऐसी अवधारणाओं से है जो व्यापक किंतु महती सीमित क्षेत्र से संबंधित होती है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा थर्ड क्वेश्चन है, संरचनात्मक दृश्यता का सिद्धांत किसने दिया है? ऑप्शन नंबर ए है मर्टन ने, ऑप्शन नंबर बी पार्सन्स ने, ऑप्शन नंबर सी नाडेल ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सोरोकिन ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मर्टन ने, यानी कि संरचनात्मक दृश्यता का सिद्धांत मर्टन ने दिया है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, यह विचार किसने प्रतिपादित किया है? सांस्कृतिक मद यानी कि अंश प्रकार्यात्मक है, अर्थात प्रत्येक सार्वभौम प्रकारवाद। ऑप्शन नंबर ए है SF Nadel ने, ऑप्शन नंबर बी है AR Radcliffe Brown ने, option number C RK Merton ने और लास्ट है option number D B Malinowski ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बी मैलिनोवस्की ने।
मैलिनोवस्की के अनुसार प्रत्येक सांस्कृतिक मद यानी कि अंश प्रकार्यात्मक है, अर्थात सार्वभौम प्रकार्यवाद। मानव शास्त्री में प्रकार्यवाद सिद्धांत के रूप में मैलिनोवस्की मूलतः भौतिक शास्त्र और गणित शास्त्र में दीक्षित थे। यह एक संयोग ही है कि जब एक बार उन्होंने अचानक जेम्स फ्रेजर की पुस्तक the golden बा को पढ़ा तो वे मानव शास्त्र के क्षेत्र की ओर जो है आकर्षित हुए और फिर भी वे मानव शास्त्र के ही होकर रह गए। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, डेविड हार्डीमैन संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए है सभ्यतावादी, ऑप्शन नंबर बी है मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य, ऑप्शन नंबर सी उपाश्रित परिप्रेक्ष्य और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि संरचनात्मक परिप्रेक्ष्य। डेविड हार्डीमैन ने अपनी व्याख्या के लिए निम्न दो परिप्रेक्ष्यों का प्रयोग किया है। पहला है संरचनात्मक प्रकार्यात्मक तथा दूसरा है व्यवहारवादी परिप्रेक्ष्य। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, कौन सा परिप्रेक्ष्य इस मान्यता पर आधारित है कि भारतीय समाज अद्वितीय है और भारतीय सामाजिक संस्थाओं को मूल कृतियों के द्वारा बेहतर समझा जा सकता है? ऑप्शन नंबर ए भारतीय विद्या अध्ययन, ऑप्शन नंबर बी संरचनात्मक प्रकार्यात्मक, ऑप्शन नंबर सी मार्क्सवादी और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सभ्यतावादी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि संरचनात्मक और प्रकार्यात्मक। संरचनात्मक प्रकार्यात्मक परिप्रेक्ष्य इस मान्यता पर आधारित है कि भारतीय समाज अद्वितीय है और भारतीय सामाजिक संस्थाओं को मूल कृतियों के द्वारा बेहतर समझा जा सकता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, कौन प्रकार्यवादी सिद्धांत से संबद्ध नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है B Malinowski, option number B है H Spencer, option number C PB Young और लास्ट है option number D AR Brown. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि पीबी यंग। पीबी यंग प्रकारवादी सिद्धांत से संबद्ध नहीं है। प्रकार शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हर्बर्ट स्पेंसर की कृतियों में हुआ है। दुर्खीम से प्रभावित होकर मानव विज्ञान में इस अवधारणा का प्रयोग बाद में रैडक्लिफ ब्राउन तथा मैलिनोवस्की ने आदिवासियों के अध्ययन में किया है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, टी पार्सन्स ने सामाजिक संरचना के कितने प्रमुख प्रकारों का वर्णन किया है? ऑप्शन नंबर ए है 4, option number B 6, option number C 8 और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी 10। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 4। पार्सन्स ने सामाजिक प्रणाली की 4 प्रकार्यात्मक आवश्यकताएं बताई हैं। पहला है अनुकूलन, दूसरा है प्रतिमान अनुरक्षण, तीसरा है एकीकरण तथा चौथा है तनाव प्रबंधन। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित समाजशास्त्रियों में कौन संदर्भ का क्रिया ढांचा से संबंधित है? कौन है जो संदर्भ का क्रिया ढांचा से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है TB Bottomore, option number C B दिया गया है G Simmel, option number C है LT Hobhouse और लास्ट है option number D T Parsons. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि टी पार्सन्स। संदर्भ का क्रिया ढांचा की अवधारणा के साथ प्रसिद्ध समाजशास्त्री टालकट पार्सन्स का नाम जुड़ा हुआ है। उन्होंने इस अवधारणा की रचना सामाजिक क्रिया के विश्लेषण के दौरान की है। पार्सन्स के अनुसार सामाजिक कर्ता यानी कि एक्टर किसी भी क्रिया को जो है स्वैच्छिक रूप में करता है, अर्थात क्रिया से संबंधित लक्ष्य साधनों के उपलब्ध विकल्पों में से अपनी इच्छा अनुसार चुनाव करता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, पार्सन्स के अनुसार इनमें से क्या समाज व्यवस्था की प्रकार्यात्मक पूर्व आवश्यकता नहीं है? ऑप्शन नंबर ए सामाजिक पृथकता, ऑप्शन नंबर बी प्रतिमानों को बनाए रखना एवं तनाव प्रबंधन, ऑप्शन नंबर सी पर्यावरण से अनुकूलन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी लक्ष्य प्राप्ति। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सामाजिक पृथकता। पार्सन्स ने चार प्रसिद्ध उप प्रणालियों का विकास किया है जो क्रिया प्रणाली की बाह्य और आंतरिक प्रकार्यात्मक पूर्व आवश्यकताओं को भी जो है तुष्ट करती हैं। ये उप प्रणालियां हैं अनुकूलन यानी कि अर्थव्यवस्था, उप लक्ष्य उपलब्धि यानी कि राज्य व्यवस्था, एकीकरण और अंतर्हितता। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसने प्रकट और अप्रकट प्रकार की अवधारणा का प्रतिपादन किया है? ऑप्शन नंबर ए है ई दुर्खीम ने, option number B R K Merton ने, option number C V Malinowski ने और लास्ट है option number D A R Radcliffe Brown ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि आर के मर्टन ने। प्रकट और अप्रकट प्रकार की अवधारणा का प्रतिपादन आर के मर्टन ने किया है। किसी घटना या क्रिया, तत्व अथवा वस्तु के उन परिणामों को अव्यक्त या अप्रकट प्रकार कहा जाता है जो अप्रत्याशित, अनपेक्षित, अकल्पनिक तथा सामान्य होते हैं, असामान्य होते हैं। ठीक है। प्रकट प्रकार किसी घटना, तत्व, इकाई के वे वस्तुपरक परिणाम या प्रकट या व्यक्त प्रकार हैं जो किसी व्यवस्था के कार्यकर्ताओं या सहयोगियों द्वारा अपेक्षित, मान्य एवं वांछित है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने आवश्यकताओं के सिद्धांत का प्रयोग किया है? ऑप्शन नंबर ए है A.R. Radcliffe Brown ने, ऑप्शन नंबर बी है टी पार्सन्स ने, option number C R K Merton ने और लास्ट है option number D B Malinowski ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि टी पार्सन्स ने। टी पार्सन्स ने आवश्यकताओं के सिद्धांत का प्रयोग किया है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आप इस वीडियो के PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए गए अभी तक जितने भी practice set हैं उन सभी के PDF available है, जिसे आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, आपसे एक इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी कि आप लोगों के लिए GIC lecturer का स्पेशल टेस्ट सीरीज हमारे टेलीग्राम चैनल पर जो है लॉन्च कर दिया गया है, यानी कि ये टेस्ट सीरीज लगभग पिछले 18 दिन से कंटिन्यू चल रहा है। मॉक टेस्ट के रूप में यह जो है रेगुलर इवनिंग में जो है 10 PM पे कंडक्ट करवाया जाता है, जिसमें टोटल अब 120 क्वेश्चन जो है इंक्लूड किए जाएंगे। तो यदि आप जो है टेस्ट सीरीज में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां से आपको काफ़ी प्रॉफिट देखने को मिलेगा। टेस्ट सीरीज बिल्कुल फ्री है, उसका आप लोगों से कोई भी कॉस्ट नहीं लिया जाता है, तो आप लोग जो है टेस्ट सीरीज में बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करें। और आज स्पेशली जो है मैं एक मेंबर है हमारे रानू रॉय, रानू रॉय का नाम इसलिए मैं ले रहा हूँ क्योंकि मैं आप लोगों से जैसे कि सभी प्रैक्टिस में बोलता हूँ कि आप लोग यस GIC lecturer के लिए बहुत ज़्यादा सीरियस है, तो आप लोग जो है आप लोगों के लिए जो 120 प्लस practice set UP PGT के प्रोवाइड किए गए हैं उनको भी ज़रूर सॉल्व करिए। बट मैंने देखा है कोई रिस्पांस खास मुझे देखने को नहीं मिलता है। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जब मैं UP PGT की क्लास ले रहा था तो उसमें मुझे लगभग 15 से 20 स्टूडेंट इतने ज़्यादा सीरियस मिले थे जो मतलब अगर मैं जो भी कह देता था वो करते थे और उनके नंबर्स काफ़ी अच्छे आए थे एज अ जो ऑफिशियल आंसर की आई है उसके अकॉर्डिंग। और मैं अप्रिशिएट करना चाहूँगा रानू राय को कि उन्होंने जो है बातों को जो है गंभीरता से लिया है। उन्होंने, मैंने देखा कि आज की डेट में उन्होंने पिछले जो UP PGT का practice set है उसमें से लगभग 10 से 12 उन्होंने आज की डेट में सॉल्व किया और वो प्रॉपर मुझे लग रहा है 75 practice set उनका मेरे रिकॉर्डिंग करने से पहले उन्होंने लगभग 75 practice set जो है ऑलरेडी सॉल्व कर लिया है। तो आप लोगों से भी एक रिक्वेस्ट है, आप लोग भी UP PGT का जो ऑलरेडी practice set provide किया गया है आप लोग उन्हें सॉल्व कर लें एग्जाम से पहले, आपको एग्जाम में बहुत प्रॉफिट मिलने वाला है। ये मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, बाद में यही होगा कि चीज़ें जो है ख़राब हो जाती हैं, फिर हम बना नहीं सकते उसको, ठीक है। तो अभी मौका है आपके पास, कुछ ही दिन बचे हैं। यदि आप जो है एक दिन में 15 practice set सॉल्व करते हैं एज अ रानू रॉय की तरह, तो आप भी जो है निश्चित ही मात्र 6 से 7 दिन में सारे practice set कवर कर जाएंगे, ठीक है। और एक बार जब आपके सामने से अच्छे क्वेश्चन होकर गुजर जाते हैं, उतनी बार रिपीट हो जाते हैं, वो दिमाग पे बैठ जाता है। तो आप लोग जो है सारे practice set को सॉल्व कर लीजिएगा एग्जाम से पहले पहले। मैं आपसे कई बार सारे practice set में लगातार बोल रहा हूँ, ठीक है, आप लोग अवॉइड मत करिएगा। बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नांकित में कौन से समाजशास्त्री का संबंध प्रकारवाद के अध्ययन से जुड़ा है? ऑप्शन नंबर ए है Auguste Comte, option number B B Pareto, option number C R K Merton और लास्ट है option number D E Bogardus. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि R K. Merton. R K. Merton का संबंध प्रकार्यवाद के अध्ययन से जुड़ा हुआ है। आर के मर्टन ने प्रकार्यात्मक विश्लेषण के संदर्भ में चार अवधारणाओं को विकसित किया है। पहला है प्रकार, दूसरा है दुष्प्रकार, तीसरा है प्रकट प्रकार तथा चौथा है अंतर्निहित प्रकार। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नांकित में कौन एक भारतीय समाज व्यवस्था के अध्ययन से प्रत्यक्ष रूप में संबद्ध नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है R K. Merton, option number B PN. Prabhu, option number C IP. Desai और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी GS Ghurye. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि R K. Merton. R K. Merton भारतीय समाज व्यवस्था के अध्ययन से प्रत्यक्ष रूप से संबद्ध नहीं है। वे अमेरिकी समाजशास्त्र के दिग्गज समाज विज्ञानी थे। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नांकित में किसने ट्रोबिएंड आइलैंडर्स का प्रकार्यवादी पद्धति से अध्ययन किया था? ऑप्शन नंबर ए है रेडक्लिफ ब्राउन ने, ऑप्शन नंबर बी बी मैलिनोवस्की ने, option number C R K. Merton ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी के डेविस ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि वी मैलिनोवस्की ने। वी मैलिनोवस्की ने ट्रेवियंड आइलैंडर्स का प्रकार्यवादी पद्धति से अध्ययन किया था। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, संस्कृत का प्रकार्यवादी सिद्धांत किसने दिया है? ऑप्शन नंबर ए टेलर ने, ऑप्शन नंबर बी मैलिनोवस्की ने, option number C Radcliffe Brown ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी हर्षकोविट्स ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि मैलिनोवस्की ने। संस्कृत की प्रकार्यवादी सिद्धांत मैलिनोवस्की ने दिया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसने प्रकार्यात्मक विश्लेषणकों को संहिताबद्ध किया है? ऑप्शन नंबर ए है ए.आर. रेडक्लिफ ब्राउन ने, ऑप्शन नंबर बी है बी मैलिनोवस्की ने, option number C R K. Merton ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी के डेविस ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि आर.के. मर्टन ने। आर.के. मर्टन ने प्रकार्यात्मक विश्लेषणकों को संहिताबद्ध किया है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, वास्तविक तथा सामान्य सामाजिक संरचना के मध्य अंतर किसने स्थापित किया है? ऑप्शन नंबर ए है नाडेल ने, ऑप्शन नंबर बी दुर्खीम ने, ऑप्शन नंबर सी मर्टन ने और लास्ट है option number D Radcliffe Brown ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि रेडक्लिफ ब्राउन ने। ब्राउन ने संरचना को दो भागों में बांटा है, पहला है वास्तविक संरचना तथा दूसरा है सामान्य संरचना। ब्राउन संरचना को मूर्त मानते हैं, इसके निर्णायक तत्व व्यक्ति को महत्वपूर्ण स्थान देते हैं। इनके अनुसार सामाजिक संरचना का अंग या भाग मनुष्य ही है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाजशास्त्र में अधिकतम सिद्धांत किसका है, कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए प्रत्यक्षवाद, ऑप्शन नंबर बी प्रकार्यवाद, ऑप्शन नंबर सी आत्महत्या का सिद्धांत और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उद्विकासी सिद्धांत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि प्रकार्यवाद। समाजशास्त्र में अधिकतम सिद्धांत प्रकार्यवाद है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से गलत कथन चुनिए। तो इनमें से गलत कथन कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि प्रकार्यवाद। एकता एक ऐसी दशा है जिसमें समाज व्यवस्था के सभी अंग अलग अलग कार्य करते हैं। प्रकार्यवाद समाजशास्त्र की एक प्रकार्यवाद जो है यह समाजशास्त्र की प्रमुख अवधारणा है। प्रकार्यवादी सोच को विकसित करने वाले समाजशास्त्रियों में जिन दो विचारकों को महत्वपूर्ण माना जाता है उसमें दुर्खीम तथा टालकट पार्सन प्रमुख रहे हैं। प्रकारवादी सिद्धांत के समर्थक यह मानते हैं कि समाज की क्रियाएं व्यवस्थित तरीके से चलती हैं और इसीलिए वह समाज को एक व्यवस्था के रूप में देखते हैं। सामाजिक जीवन के लिए यह आवश्यक है कि व्यवस्था की आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु इसकी विभिन्न सामाजिक प्रक्रियाओं का आपस में सहज रूप में तालमेल हो। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, नव प्रकार्यवाद के समर्थक कौन है? ऑप्शन नंबर है J Alexander, option number B T Parsons, option number C R K Merton और लास्ट है option number D M J Levy. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि जे अलेक्जेंडर। सन 1970 से 1980 के दशकों में घटनाओं की व्याख्या और समझ का लोप हो गया। अमेरिका में जेफरी अलेक्जेंडर, जर्मनी में निकोलस लुहमान तथा ब्रिटेन में मार्क्सवादी के संशोधित रूप में प्रस्तुत करने वाले कोहन के प्रेरणाओं से नव प्रकार्यवाद का जन्म हुआ है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, प्रकार्यात्मक विश्लेषण में आवश्यकताओं के संस्तरण की अवधारणा दी थी, किसने दी थी? ऑप्शन नंबर ए मालिनोवस्की ने, ऑप्शन नंबर बी मर्टन द्वारा, ऑप्शन नंबर सी दुर्खीम द्वारा और लास्ट है option number D Radcliffe Brown के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि मालिनोवस्की के द्वारा। प्रकार्यात्मक आवश्यकताओं से तात्पर्य ऐसी दशाओं से है जो किसी संरचना को बनाए रखने के लिए आवश्यक होती हैं। मालिनोवस्की ने अपने प्रकार्यात्मक विश्लेषण में आवश्यकता के संस्करण की अवधारणा दी है। पार्सन्स ने सामाजिक प्रणाली की चार प्रकार्यात्मक आवश्यकताएं बताई हैं। पहला है अनुकूलन, दूसरा है प्रतिमान, तीसरा है अनुरक्षण, चौथा है एकीकरण तथा तनाव प्रबंधन। यह किसने बताया दिया? पार्सन्स ने बताया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि प्रकार्यात्मक विश्लेषण में आवश्यकताओं के संस्करण की अवधारणा जो है यह मैलिनोवस्की के द्वारा दी गई है।
आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका दावा है कि सामाजिक संरचना का आनुभविक वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है? Option number A Levi Strauss का, option number B J Levy का, option number C Raymond Firth का और लास्ट है option number D Evans Pritchard का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि लेवी स्ट्रास का। मानव मस्तिष्क कैसे कार्य करता है उस संबंध में लेवी स्ट्रास ने जातीय तथ्यों के आधार पर जिस सिद्धांत की रचना की है उसे ही संरचनावाद का नाम दिया गया है। संरचना कोई प्रेक्षणीय यथार्थता नहीं है, अपितु यह तार्किक आधार पर निर्मित एक अमूर्त प्रतिरूप है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, एकांतिक नाभिकीय परिवार की अवधारणा है। ऑप्शन नंबर है यूजीन लिटबैंक की, ऑप्शन नंबर बी कोलिन बेले की, option number C T Parsons की और लास्ट है option number D I P Desai की। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि टी पार्सन्स की। टालकट पार्सन्स के अनुसार एकांतिक नाभिक परिवार आधुनिक औद्योगिक समाज में परिवार का एक महत्वपूर्ण स्वरूप है। पारिवारिक संगठन की ऐसी आधारभूत इकाई जिसकी रचना विवाहित दंपति तथा उनकी आश्रित संतानों द्वारा होती है उसे नाभिक परिवार कहते हैं। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, मालिनोवस्की के अनुसार सोर्सरी है क्या है? ऑप्शन नंबर ए सफेद जादू, ऑप्शन नंबर बी सांसर्गिक जादू, ऑप्शन नंबर सी काला जादू और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी अनुकरणात्मक जादू। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि काला जादू। मालिनोवस्की के अनुसार सोर्सरी एक काला जादू है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने व्यवस्थापन को विरोधी सहयोग कहा है? ऑप्शन नंबर ए बोगार्डस ने, ऑप्शन नंबर बी समनर ने, ऑप्शन नंबर सी डेविस ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी गिलिन एवं गिलिन ने। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन आप लोगों से पिछले practice set में पूछा गया था जिसका मैक्सिमम लोगों ने सही जवाब दिया था। तो आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि समनर ने। समनर ने व्यवस्थापन को विरोधी सहयोग कहा है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा लास्ट प्रश्न है, नव प्रकार्यवाद पार्सन्स के परंपरागत दबाव में से किसको स्वीकार नहीं करता है? ऑप्शन नंबर ए है व्यक्तित्व को, ऑप्शन नंबर बी बृहद क्रिया को, ऑप्शन नंबर सी संस्कृत को और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी समाज व्यवस्था को। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि हमारे practice set के लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। आप लोगों को फ्रेंड्स क्वेश्चन आता है नहीं आता है ये बात की बात बता, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि राइट आंसर क्या होगा। यदि आपको क्वेश्चन का आंसर पता नहीं है तो आप लोग इसी बहाने रिसर्च कर लीजिएगा, उसके बाद कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। वैसे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि ये जो क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा रहा है ये क्वेश्चन पिछले एक या दो practice set में जो है बताया गया है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। यदि आपने पढ़ा होगा यानी कि पिछले 2-3 practice set को सॉल्व किया होगा तो आप लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर पता होगा।
उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें, और यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आया हो तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दें, और आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे क्या होगा कि हम आपके कमेंट को अपने नेक्स्ट वीडियो में जरूर कंसीडर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।